हेलो एवरीवन, मैं विकास द्विवेदी आप सभी का Chandra Institute में स्वागत करता हूं। अगर आपको वहां पर पूरी बात समझ में नहीं आई है तो आप इस बात का विश्वास रखिए कि अभी पूरा टॉपिक खत्म नहीं हुआ है। सवाल के माध्यम से आप इस बात को बहुत अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि मैंने आपको क्या समझाया। जैसे कि पहले टाइप के अकॉर्डिंग ये पहला क्वेश्चन है जहां लिखा हुआ है वह छोटी से छोटी संख्या बताओ जो आठ, दस, बारह और पंद्रह से पूर्णतः विभाजित है। तो ऐसी संख्या जो आठ, दस, बारह और पंद्रह से पूर्णतः विभाजित हो बहुत है, अनंत संख्या है ऐसी। लेकिन सवाल है कि वह छोटी से छोटी संख्या मतलब जो आठ से भी विभाजित हो, दस से भी, बारह से, पंद्रह से एक समय पर, तो वह छोटी से छोटी संख्या जो इनसे विभाजित हो वो क्या होगा, इनका ही लासा, इनका ही एल सी एम। और आपको मैंने जो डेमो क्लास में लास्ट में बताया था, आपको इस बात का सम, को समझना होगा कि आठ, दस और बारह, पंद्रह से विभाजित कर रहे हैं आप। से विभाजित करने का मतलब है आने वाला उत्तर बड़ा होगा। जब उत्तर बड़ा होगा तो हम क्या लेंगे, एल सी एम। तो आपको मैंने ये सिखाया था कि आठ, दस, बारह, पंद्रह का एल सी एम आप कैसे निकाल सकते हैं। तो आप एक साथ निकाल सकते हैं। पंद्रह को उसके अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखें, पांच तिहाई पंद्रह, ये क्या है दो दुनी चार तिहाई बारह, ये क्या है दो पंचे दस, और ये क्या है दो दुनी चार दुनी आठ। आपको एल सी एम लेना है। इसका मतलब यहां पर एक ऐसी छोटी संख्या आपको चिपकानी है जो इससे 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 कट जाए। पहले मुझे पांच ही दिख रहे हैं, आप बताइए यहां है पांच, यहां नहीं है, यहां है, यहां नहीं है। इसका मतलब अगर एक पांच मुझे लेना है या मेरी मजबूरी है एक पांच लेने की, ये एक पांच जब यहां है नहीं तो इससे पूछना ही नहीं है, यहां पर है तो एक पांच कट जाएगा, यहां पर है नहीं यहां पर है। इसका मतलब एक पांच, आप मुझे बताइए यहां था नहीं, यहां पर एक पांच एक पांच। अगर मैं कहूं कि एक पांच एक पांच का एल सी एम क्या होगा तो आप बताओगे ना कि पांच ही होगा, ठीक। जैसे अब यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर देख रहे हैं आप तीन दो है, तो मैं एक तीन अगर यहां पर रख लूं तो ये तीन तीन से कट जाएगा, ये तीन भी तीन से कट जाएगा। इसका मतलब एक तीन यहां चिपकाने का मतलब है यहां के दो तीनों को हमने ठिकाने लगा दिए, ठीक। अब आप मुझे बताइए कि यहां पर मैं दो अगर लगा दूं तो एक दो यहां से जाएगा, एक दो यहां से जाएगा और एक दो यहां से जाएगा। अब अगर एक दो मैं लगा दूं तो एक दो ये जाएगा, एक दो ये जाएगा, एक दो अकेले बचा है तो ये आएगा ही, तो ये भी चला जाएगा। तो आपने देखा कि ऊपर अब अगर हम अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिख रहे हैं, इसका मतलब न्यूनतम संख्या ही लिख रहे हैं, तो पांच तिहाई पंद्रह दुनी तीस दुनी साठ दुनी एक सौ बीस, तो इसका एल सी एम क्या हो गया एक सौ बीस। तो याद रखिएगा, तो इस सवाल का सही उत्तर क्या है एक सौ बीस।
समझ के अगर आप इस बात को नहीं समझते हैं तो आप अपने भाग विधि से ही कर लीजिएगा। कई बार लोग गलती से एक सौ बीस में अगर एक दो भी आपने एक्स्ट्रा ले लिया तो दो सौ चालीस भी है, दो सौ चालीस भी आठ से कटेगा, दस से कटेगा, बारह से कटेगा और पंद्रह से कटेगा। ठीक है, इस बात का ध्यान रहे। मैं आपको एक तरीके से और समझा देता हूं कि आठ, दस, बारह और पंद्रह जो भाग विधि वाला है हर जगह यही चलता है। आप देख रहे हैं कि मैं पहले अभाज्य से शुरू करूंगा, दो, दो चौके आठ, दो पंचे दस, दो छंग बारह, पंद्रह दो नहीं काट पा रहा है तो पंद्रह एज it is आ जाएगा। फिर अगर मैं दो से काटूं तो दो दूनी चार, फिर पांच, दो तिहाई छह और पंद्रह। यहां पर कई लोग समझ नहीं पाते हैं, सोचते हैं कि अभी भी नहीं कट रहा है तो सबका गुणा कर लेते हैं, आप देखेंगे उत्तर ज्यादा आ जाएगा। फिर अब दो और तीन तो किसी कटेंगे नहीं, तो मैं क्या लेता हूं, मैं पांच ले लेता हूं। दो एक का दो एज आ जाएगा, पांच एक कम पांच, तीन, पांच तिहाई पंद्रह। अब आप मुझे बताइए, कई बार लोग समझ नहीं पाते हैं, गुणा कर लेते हैं, दो दूनी चार पंचे बीस, दूनी साठ, साठ तिहाई एक सौ अस्सी तिहाई पाँच सौ चालीस। तो इस बात को आप समझिए कि यहाँ पर आपको भागफल एक लाना है। एक तीन लेने पर दो तो कटेगा नहीं, एक नहीं कटेगा, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन। फिर आप दो से भाग लेंगे, एक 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 एक। अब यहां पर भागफल एक आ गया है सभी संख्याओं के लिए, तो दो तिहाई छह पंचे तीस, दूनी साठ, दूनी एक सौ बीस, जो कि हमारा आ गया था। तो इस बात को समझिए कि इस तरह से आपको एल सी एम लेना है। बस आपको छोटी से छोटी संख्या ही सोचनी है जो कि दी गई संख्याओं से पूर्णतः विभाजित हो। चलिए अगला सवाल है हमारा कि वह छोटी से छोटी संख्या जिसे जब पंद्रह, बीस, छत्तीस और अड़तालीस से भाग दिया जाता है तो प्रत्येक दशा में शेषफल तीन प्राप्त होता है। आप मुझे बताइए, इस टाइप को जब मैंने बताया था तो मैंने कहा था इसका आंसर क्या होगा, तो मैंने आपको बताया था कि एल सी एम संख्याओं का लेना होगा पंद्रह, बीस, छत्तीस और अड़तालीस, सॉरी, और प्लस शेषफल, मतलब जो शेषफल प्रत्येक दशा में आ रहा है उसको आप जोड़ लेंगे, है ना। ये ये हम क्यों करते हैं वो आप ध्यान दीजिएगा। जैसे कि अगर मैं कहूं कि दो और तीन का लासा क्या होगा, तो आप कहोगे दो और तीन का लासा छह, मतलब छह एक ऐसी संख्या है, एक ऐसी छोटी संख्या है जो दो और तीन से विभाजित है। मैं कहूं कि एक ऐसी संख्या बचाओ बताओ जो दो और तीन से भाग देने पर प्रत्येक दशा में दो शेषफल देती हो, तो आपको पता है दो और तीन का लासा क्या है, छह। अगर मैं छह में दो जोड़ दूं तो मुझे क्या मिलेगी वह संख्या, आठ, और आठ है ना, सॉरी दो नहीं एक शेषफल, दो तो फिर दो से कट ही जाएगा। अगर मैं आपसे पूछूं कि वह छोटी से छोटी संख्या क्या है जिसे जब दो और तीन से विभाजित किया जाता है तो प्रत्येक दशा में शेषफल एक प्राप्त होता है, तो दो और तीन से पूरी तरह से कटने वाली संख्या छह, और शेषफल अगर प्रत्येक दशा में एक आता है तो मैंने जोड़ लिया, कितना आ गया सात। तो आप देख रहे हो कि जब सात को मैं दो से विभाजित करूंगा तो दो तिहाई छह, शेषफल बचेगा एक, और सात को जब मैं तीन से विभाजित करूंगा तो तीन दूनी छह, शेषफल एक। तो इस छोटे छोटे एग्जाम्पल से आप समझ सकते हैं। तो आइए पंद्रह बीस छत्तीस अड़तालीस का हम निकालें लासा। कैसे निकालेंगे आप? आप पंद्रह को तोड़ेंगे पांच तिहाई पंद्रह, बीस को तोड़ेंगे पांच चौके बीस, छत्तीस को आप तोड़ेंगे दो दूनी चार तिहाई बारह तिहाई छत्तीस, और अड़तालीस को आप तोड़ेंगे दो दूनी चार दूनी आठ तिहाई चौबीस दूनी अड़तालीस, है ना। इनका आपको लासा लेना है। लासा पांच पांच पांच, यहां कोई नहीं है तो आप एक पांच ले लीजिए। एक पांच इस पांच को काट देगा, इस पांच को काट देगा, और कहीं तो है ही नहीं। फिर एक आप तीन ले लीजिए, एक तीन इसको काट देगा, एक तीन इसको काट देगा, एक तीन इसको काट देगा। फिर आप क्या कीजिए, एक तीन और लेना पड़ेगा आपको इस तीन को काटने के लिए। अगर आप दो दो ले लीजिए तो आप देख रहे हैं ये दो चले जाएंगे, ये दो चले जाएंगे और यहां से ये दो चले जाएंगे, है ना। आपने इस बात को नोटिस किया। अब यहां पे दो दो हैं और कहीं तो है नहीं, तो मजबूरन इन दोनों दो को मुझे लेना पड़ेगा। तो दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह तिहाई अड़तालीस, अड़तालीस तिहाई अड़तालीस तिहाई तीन अट्ठे चौबीस, तीन चौके बारह दो चौदह, एक सौ चौवालीस, और ये पांच बचा हुआ है, पांच चौके बीस, पांच चौके बीस तीन तेईस, पांच एकम पांच और एक, पांच चौके बीस जीरो, पांच चौके बीस, शायद गलती हो गई, पांच चौके बीस, पांच चौके बीस दो बाईस, पांच एकम पांच दो सात। तो गुणा करके हमें प्राप्त हुआ यहाँ पर सात सौ बीस, जो कि इसका क्या था, लासा, और लासा के साथ तीन जोड़ना था तो सात सौ बीस और तीन कितना हो गया, सात सौ तेईस, जो कि इस सवाल का सही उत्तर है। तो आपने देखा कि सात सौ बीस तो एक ऐसी छोटी संख्या था जो दी गई संख्याओं से पूर्णतः विभाजित है, और जैसे ही तीन उसमें जोड़ा तो तीन हमें यह बता रहा है कि प्रत्येक दशा में तीन शेषफल प्राप्त होगा। आप इस बात को समझिए कि सात सौ बीस पंद्रह से पूर्णतः विभाजित है, जब उसमें मैं तीन जोड़ रहा हूं तो इसका मतलब है कि सात सौ तेईस, इस सात सौ तेईस में सात सौ बीस तो पंद्रह से विभाजित है, इसका मतलब जो तीन बच रहा होगा वो शेषफल होगा। सेम कंडीशन यहां पर भी, यहां पर भी, यहां पर भी। तो मुझे उम्मीद है कि ये सवाल आप समझ पा रहे होंगे। आइए एक अंतिम सवाल हम लेते हैं तीसरे टाइप पे, और ये अंतिम टाइप है।
चलिए ध्यान दीजिए, वह चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या जिसे जब तीन पाँच सात और नौ से भाग देने पर शेषफल क्रमशः तीन पाँच सात और नौ प्राप्त हो। और आपके चार विकल्प यहां पर दिए गए हैं, ध्यान दीजिएगा। नौ हजार सात सौ तिरसठ, नौ हजार सात सौ चौसठ, नौ हजार सात सौ पैंसठ, नौ हजार सात सौ छाछठ। ये सवाल है, मैं आपको यही समझाने वाला था या समझाया था मैंने आपको कि जब भी आपके पास सवाल आता है तो कुछ बच्चे ये सोच बैठते हैं कि बड़ी से बड़ी संख्या का मतलब एच सी एफ निकालना होता है और छोटी से छोटी संख्या निकालना एल सी एम। लेकिन आप मुझे केवल यहाँ से इतनी सी बात बताइए कि अगर सवाल पूछ रहा है जिसे जब तीन पाँच सात और नौ से भाग दिया जाता है, इसका मतलब तीन पाँच सात और नौ से भाग दिया जा रहा है और वो संख्या बताना है, तो आने वाली संख्या तीन पाँच सात और नौ से बड़ी आएगी और जब उत्तर बड़ा आएगा तो वहां पर आप क्या निकालेंगे, लासा। तो मैंने आपसे कहा जब दी गई संख्याओं से उत्तर बड़ा आएगा तो इसका मतलब क्या निकालेंगे, एल सी एम, और जब उत्तर छोटा आएगा तब क्या निकालेंगे आप, एच सी एफ। इतनी सी बात आपको याद रखनी थी। आइए ध्यान दीजिए, निकालते हैं हम। मैंने आपको कहा था कि जब इस तरह का प्रश्न है टाइप नंबर तीन कि दी गई संख्याओं से भाग देने पर हर दशा में शेषफल अलग अलग आता है, तो वहां पर उत्तर क्या होता है, वहां पर उत्तर बनेगा कि तीन पांच सात और नौ का एल सी एम माइनस कांस्टेंट, मतलब वो नियतांक, ये मैंने आपको लिखवाया था। और वो नियतांक क्या था, वो नियतांक मैंने आपको बताया था कि संख्या जिससे विभाजित किया जा रहा है वो माइनस उस दशा में जो शेषफल आ रहा हो तीन माइनस दो, और फिर पांच से जब भाग दिया जा रहा है तो शेषफल कितना आ रहा है, अच्छा, यहां पर गलती हो गई है, थोड़ा ध्यान दीजिए। तीन पांच सात नौ तीन पांच सात नौ मैं लिख दिया हूं, यहां पर है एक तीन पांच और सात, इसे आप सुधार लीजिएगा, एक तीन पांच और सात। तो जब तीन से विभाजित किया जा रहा है तो शेषफल एक है, जब पांच से विभाजित किया जा रहा है तो शेषफल तीन है, जब सात से विभाजित किया जा रहा है तो शेषफल पांच है, और जब नौ से विभाजित किया जा रहा है तो शेषफल सात है। तो आपने देखा कि प्रत्येक दशा में इनका जो अंतर है दो, दो, दो और दो, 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 ये कांस्टेंट हमेशा ही बराबर होंगे। अब किसी आप में से किसी स्टूडेंट के मन में ये बात उठ सकती है कि सर अगर यहाँ पर ये अंतर बराबर ना हो, अगर वो अंतर बराबर नहीं है तो फिर ऐसे क्वेश्चंस काफ़ी अच्छे माने जाते हैं और वो काफ़ी अच्छे तरीके से हल किए जाते हैं, उसके लिए कोई भी शॉर्ट ट्रिक नहीं है, उसे प्रॉपरली हल करना होगा। और ऐसे सवालों को हल करने के लिए हम अलग उद्देश्य मतलब अलग तरह से फिर विधि अपनाते हैं। आपके एग्जाम में अभी तक जितने सवाल आए हैं या आने वाले जितने भी सवाल हैं वो गारंटी है कि हमेशा इस भाजक और शेषफल का अंतर हर दशा में एक होगा। इस बात को आप रखिए। अगर आप कहेंगे तो उस तरह के भी एक सवाल मैं करा दूंगा, वो आपके एग्जाम का लेवल नहीं है। तो बस ठीक है, तीन पांच सात का हम लासा निकाल देते हैं। तीन पांच सात का लासा क्या होगा भाई, आप मुझे इस बात को बताइए। अब तीन पांच सात नौ, अगर मैं एक नौ ले लूं तो नौ से नौ तो कट जाएगा और एक तीन भी कट जाएगा, मतलब नौ को रखने पर तीन और नौ कट गए। पांच और सात में कुछ भी कॉमन नहीं है तो पांच और सात पूरे आ जाएंगे। इसका मतलब तीन पांच सात नौ का लासा क्या होगा, यही नौ पंचे पैंतालीस गुणे सात, सात पंचे पैंतीस, सात चौके अट्ठाईस, तीन इकतीस। इसका मतलब यहां पर नौ पांच सात तीन का लासा कितना आया, तीन सौ पंद्रह, माइनस कांस्टेंट क्या है दो, तो यहां पर क्या हो गया तीन सौ तेरह। तीन सौ तेरह तो वह छोटी से छोटी संख्या है जो तीन पांच सात और नौ से भाग देने पर एक तीन पांच और सात शेषफल प्राप्त हो रहा है। लेकिन हमें क्या बताना है, चार अंकों की बड़ी से बड़ी संख्या। तो आप मुझे बताइए क्या ये चार अंकों की संख्या है? नहीं। और क्या ऑप्शन से मैच कर रहा है? नहीं। तो यहां पर थोड़ा सा आप ध्यान दीजिए। क्या ध्यान देना है आपको, ध्यान देंगे कि जब इस तरह से क्वेश्चंस आएगा तो यहां पर आप मुझे बताइए कि अगर दो और तीन का मैं आपसे लासा पूछूं कि लासा क्या था, आप कहेंगे छह। मैं कहूंगा कि भाई लासा दो अंकों में होना चाहिए, वह छोटी से छोटी दो अंकों की संख्या, तो छह के बाद क्या आएगा बारह, फिर अट्ठारह। ऐसे मैं पूछूं कि भाई तीन अंकों की संख्या, तो इस क्रम में ऐसी बहुत सी संख्याएं मिलेंगी जो तीन दो और तीन से एक समय पे कट सकती हैं। तो आप क्या करेंगे, आप इसको थोड़ा सा मॉडिफाइड कर लेंगे कि इनका जो एल सी एम आएगा वो एक फिक्स संख्या से अगर हम गुणा करेंगे तो हर कंडीशन में आपको एक ऐसी संख्या मिलती जाएगी जो तीन पाँच सात नौ से विभाजित होगी। जैसे मैं कहूं कि दो और तीन से कटने वाली संख्या बताओ, तो आप कहोगे दो और तीन का लासा ले लो, लेकिन लासा का मतलब है दो और तीन से कटने वाली सबसे छोटी संख्या। मैंने कहा तो फिर यहां पर एक कांस्टेंट ले लो के। कहने का मतलब है के का मान अगर आप एक रखोगे तो दो और तीन का लासा क्या, छह, तो छह गुणे एक कितना, छह, बिल्कुल छह दो तीन से कट रही है। तो k का मान एक रखने पे सबसे छोटी संख्या मिल रही है। फिर आप k का मान दो रखोगे तो यहां से दो और तीन का लासा आया छह, छह दूनी बारह, ये भी संख्या दो और तीन से कट रही है। फिर आप तीन रखोगे तो छह त्रिक अट्ठारह। इसका मतलब एक निश्चित कांस्टेंट से अगर आप मल्टीप्लाई करते जाएंगे तो आपको भिन्न भिन्न प्रकार की जो संख्याएं मिलेंगी वो दी गई संख्याओं से विभाजित होगा। तो ध्यान दीजिएगा, तो यहां पर आप एक के का इस्तेमाल कर लेंगे, ठीक। और भी आगे मैं सवाल कराऊंगा तो आपको मैं इस बात को बताऊंगा। तो अभी हमने निकाला तीन पांच सात नौ का लासा कितना आया था भाई, तीन सौ पंद्रह है ना, नौ इसका था और सात पंचे पैंतीस, तो नौ पच्चे पैंतालीस, नौ त्रिक सत्ताईस, चार इकतीस, तीन सौ पंद्रह। तो तीन सौ पंद्रह के माइनस कांस्टेंट दो। अब ये हमारा उत्तर है। अब आपको यहां पर ये गेस करना होगा कि k का मान क्या रखा जाए जो चार अंक को पार न कर पाए और चार अंकों की महत्तम संख्या मुझे दे दे। जैसे कि अगर मैं यहां पर k का मान तीस रख दूं तो आपको पता है तीन का गुणा करूंगा पैंतीस, पंद्रह तीन पैंतालीस और तीन त्रिक का नौ, नौ हजार चार सौ पचास माइनस दो करूंगा तो नौ हजार चार सौ अड़तालीस। अभी संख्याएं और आगे हैं, तो इस तरह से मुझे सोचना होगा। तो k का मान यहां पर मैं अगर तैंतीस रख दूं तो तैंतीस से आपको गुणा करना होगा। तैंतीस से गुणा करने का मतलब है आप क्या कर रहे हो, तीस प्लस तीन से गुणा कर रहे हो, तो गुणा करो। तीन सौ पंद्रह का तीस में गुणा किया तो पंद्रह तिहाई पैंतालीस, तीन त्रिक का नौ, और फिर तीन से गुणा करूंगा तो पंद्रह तिहाई पैंतालीस, तीन त्रिक का नौ। तो यहां पे आपने देखा जीरो पाँच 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 चार नौ, नौ चार तेरह और ये दस। आपने देखा कि k का मान जब मैंने तैंतीस रखा तो संख्या जो मिली वो पांच अंक में चली गई। तो यहां पर k का मान क्या रखेंगे हम, बत्तीस। बत्तीस रखेंगे। गुणा भी करने का एक तरीका है, तीस प्लस दो कर लीजिए। तीन सौ पंद्रह का तीस में करेंगे तो पंद्रह तिहाई पैंतालीस और तीन त्रिक का नौ। फिर दो से करेंगे तो पंद्रह दूनी तीस, तीन दूनी छः। तो यहाँ पर जीरो पाँच तीन आठ छः चार दस और यहाँ पर नौ और एक दस, संख्या फिर से बड़ी निकल गई। तो कहने का मतलब है इस तरह से आपको चेक करना आपकी मजबूरी है। जब बहुत ज़्यादा सवाल आप लगा लेंगे तो आप फ्री हो जाएंगे। इकतीस से गुणा करेंगे तो तीस प्लस एक, तीस से गुणा करेंगे तो पंद्रह तिहाई पैंतालीस, शून्य तीन त्रिक का नौ, और एक के तीन सौ पंद्रह में गुणा करेंगे तो पाँच पाँच एक छः चार तीन सात और नौ, नौ हजार सात सौ पैंसठ। इसका मतलब इकतीस के का मान रखने पर चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या मिल रही है। जैसे ही के का मान बत्तीस रखूंगा संख्या पांच अंक में चली जाएगी। तो यहां पर के का मान इकतीस रखने पर संख्या बनी नौ हज़ार सात सौ पैंसठ, फिर उसमें से दो घटा दिए तो नौ हज़ार सात सौ तिरसठ। यह चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या है जिसे जब तीन, पाँच, सात और नौ से भाग देने पर एक, तीन, पाँच और सात क्रमशः शेषफल प्राप्त होता है। थोड़ा सा ये क्वेश्चन टफ बन गया है और काफी समय के बाद इसका उत्तर आ रहा है। आपके RAILWAY में जो सवाल आएंगे वो थोड़े से आसान होंगे, ठीक। तो यहां पर आप एक कंक्लूजन पे देख लीजिए कि आपने क्या पढ़ा। आपने ये पढ़ा कि अगर हमसे कोई पूछता है कि वह न्यूनतम संख्या बताओ जो x, y और z से पूर्णतः विभाजित है, तो हम केवल एल सी एम ले लेंगे किसका, x, y, z का, ठीक। अगर बात न्यूनतम संख्या की नहीं है तो हम k भी यहां ले लेंगे, ऐसी कई संख्या है। अगर हमसे कोई पूछता है कि वह न्यूनतम संख्या क्या है जिसे जब x, y, z से भाग दे और शेषफल प्रत्येक दिशा में समान आए, तो हम कहेंगे भाई x, y, z का एल सी एम ले लो और उसमें आप उस शेषफल को जोड़ लो जो प्रत्येक दिशा में समान आ रहा है। अगर कहता है कि वह छोटी से छोटी संख्या ना हो और कोई कंडीशन हो कि उससे बड़ी संख्या भी आप बता सकते हैं, तो यहां पर आप क्या ले लेंगे, k, k into L C M X Y Z plus R. और तीसरा जो मैंने आपको अभी कराया कि वह न्यूनतम संख्या जब तीन पांच सात नौ से भाग देने पर एक तीन पांच सात, मतलब प्रत्येक दशा में अलग अलग शेषफल प्राप्त हो, तो आप जिस संख्याओं से विभाजित करना है उसका एल सी एम माइनस कांस्टेंट, मतलब भाजक और शेषफल का अंतर। अगर बात कंडीशन है छोटी से छोटी ना हो, बड़ी से बड़ी या किसी कंडीशन के साथ, यहां पर आप क्या ले लेंगे, के। तो इतनी चीजें हमने यहां पर आज पढ़ी। हो सकता है कि थोड़ा सा ये पहले लेक्चर के हिसाब से थोड़ा सा टफ क्लास हो गई है, है ना, लेकिन आप अपने प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस अगर आप देखेंगे RAILWAY के तो बहुत ही आराम से और बहुत सरल पूछे गए हैं। तो इन तीन चीजों को लिखिएगा। यहाँ पर मैंने इनकी कंडीशन नहीं लिखी है, ये तीनों कंडीशन मैंने आपको शुरुआत में लिखाया था। तो वो पहले ही है कि वह न्यूनतम संख्या जिसे एक्स वाई जेड से विभाजित करने पर कोई शेषफल प्राप्त ना हो, मतलब पूर्णतः विभाजित हो, तो वो संख्या होती है एक्स वाई जेड का एल सी एम। अगर बात छोटी की नहीं है तो के लगा के हम और भी संख्याएं प्राप्त कर सकते हैं। वह न्यूनतम संख्या जो एक्स वाई जेड से भाग देने पर प्रत्येक दशा पे समान शेषफल प्राप्त हो, तो एक्स वाई जेड का एल सी एम प्लस वो शेषफल। लेकिन अगर कंडीशन है कि न्यूनतम ना हो और संख्या बताओ तो के से आप गुणा कर सकते हैं। वह न्यूनतम संख्या जिसे एक्स वाई जेड से भाग देने पर प्रत्येक दशा में अलग अलग शेषफल आ रहे हैं, तो ऐसे का उत्तर होगा एक्स वाई जेड का एल सी एम माइनस constant. और कांस्टेंट क्या है मैंने आपको बता दिया है। लेकिन सवाल है कि वह न्यूनतम ना हो, कोई भी पूछ सकता है, वह दो अंकों की सबसे बड़ी संख्या, तीन अंकों की सबसे बड़ी संख्या, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, पांच अंकों की सबसे न्यूनतम संख्या, तो आप के को लगा के के से पूछ सकते हैं। तो यहाँ पर हमने एल सी एम का टॉपिक फिनिश किया और मैं खूबसूरत क्वेश्चंस कल आपको कराऊंगा। फिर हम पढ़ेंगे एच सी एफ, फिर एल सी एम एच सी एफ के मिश्रित क्वेश्चंस। मैं गारंटी देता हूं कि एग्जाम में आने वाला सवाल इस बोर्ड पर कराए हुए सवाल को पार नहीं कर पाएगा, इसकी गारंटी है। चलिए फिर अपना ख्याल रखिएगा। इसी उत्साह उमंग के साथ इस क्लास को हम विराम देते हैं। Thank you so much.